अब बाइक बंद हो रहा है इसका रेस्पंस क्या है वो लक्स होता है कि आपका ट्यूनिंग ठीक से हुआ है अभी और चीज़ें में बताऊंगा तो पहले स्टार्ट करते हैं अब देख सकते एक सेल्फ में स्टार्ट हो रहा है तो इस वीडियो में हम होंडा साइन स्पीक का ट्यूनिंग करने वाले कारवडर का अब एर फिल जो मायल सेटिंग वालते हैं तो बेसिकली मैंने अभी खोल के रखा है क्योंकि यह जो कारवडर है बहुत ही भैने कारवडर आप इसके बाद यह बैटरी का क्लीप यहां पहला इसको निकल दिया और जो बैटरी बॉक्स है यहां पे दो स्कूरू के देखसके यहां पे इंप स्कूरू अठास ता जो दसनंबर का बोल्ड जोने रिमूए अब अन्जस्ट इसको करनाई मैं आ आपको दिखा रहा फूल टाइट कर दिए और थोड़ा सा लूज रखा है अब इसको स्विनंग करते और मैं कैमरे में आपको दिखा सकते हुद किया है अभी इसको थोड़ सा टाइट किया है अब रही को स्टार्ट करना है आपको कि और बैटरी निकालने के जरीवत नहीं बैटरी ऐसे लगा मतलब लगा रहने दीजिए Sa Jerry. अब तोकि इस वीं देख सेक्ट बाइब बंद हो रहा है तो आपको क्या करना है मैं ने आर्पियम को कुछ झण नहीं मैं जो भी आर्पियम क्यों है यह आपका इड़ेस्टिंग स्क्रू घ्यू watching इसको च्मेर भी पहले होगय से नहीं मैं उसी में आपको मस्त ट्रिक बताऊंगा जस्ट थोड़ा सा अगर चाहते हैं तो अब अगर टाइट करने के बाद जैसे मैं आपको बाइक स्टार्ट करें आप बाइक बंद हो रहे तो आपको करना है जो हमने अपने मिक्सर स्कुर को फूल टाइट किया था तो थोड़ा सा एक राउंट आपको बार के खोल देना है खोल रहा हूं ठीक है मैंने एक राउंट खुले अब स्टार्ट करता है ठीक है अब भी बाइक बंद हो रहे तो आपको और खोलना है और एक रोण मैंने खोल दिया है ठीक है मुझे लग रहे है और थोड़ा सा कोलना पड़ेगा प्रच बिल्कुल थोड़ा सा खोल रहा है कि अब इस्टार्ट करना रहे है ठीक है अब बाइक लग रहे हैं कि थोड़ा सा प्रवार स्टार्ट होने वाले तब अपको किया करना है भी आप को फिर मस्क्रु नोए थोड़ा सा बढ़ा जो वासृंस फोड़ा सां हम बिल्कुल अल्का सा अठीक अब स्क्रप्र करतें वहीं को जले सकते हैं बाई का भी झार्ट नो आई दो इसके लिए खुलका सा इसको ज्यादा घूमाने के जरुद नहीं है अब स्टार्ट करते हैं तो देखें बाई-गाई भी स्टार्ट है अब हमको जो असली ट्यूनी को करना पड़ेगा उसके लिए करना पड़ेगा जहां तक मैंने में खोला है उसके बाद से हमको थोड़ा सा खोलने पड़े हलका सा अ अब रिश देख सेके बड़ेगा टीक है मैंने आजएजुन कर दिया आप मैं खोलूंगा यहां पर अनाजर टालिके थोड़ा से खोला और स्थिट ही बिल्कूर स्मूध विए और थोड़ा से कोला हमने और कुछ सेट एक सेकेड दो सअल रुखना है अफार कोला हमने है और फूरों से कुलते हैं अब देखिए स्कीड पहले से बहुत जाद इंक्रेस हो चुका है अभी और स्कीड बढ़ेगा देख सकते हैं अब इस पोजिशन में आके स्पीड अच्छा खाता हुआ है और और आपको खोलना पड़ता है वर उससे पहले आपको चेक यह करना है कि आपका फॉर्टल रेस्पॉंस है ठीक से हुआ है कि नहीं है मतलब मैं आपको दिखा रहा हूं पहले है कि आपको थ्रॉटल खोलना है मुआ कि देख सकते क्या इसोस में है अभी मैं थ्रॉटल खोलने वाद तुरंट जो है रेस आपका कम नहीं हो रहा है देख सकते कम नहीं हैं तो आपको थोड़ा सा और फियूल देना बड़ेगा मतलब इसको और खोलना बड़ेगा तो थोड़ा सा और खोलते हैं देखें तो रेस और थोड़ा और भी बढ़ रहा है अब मैंने एक टान अभी खोला यार और अब चेक करते हैं कि थोड़ा रेसमस क्या है और तुरण स्पीड कम होना चाहिए ठीक है दो स्पीड कम इसके नहीं होगा है अभी स्पीड इसमें नहीं हो रहे है तो हम्को क्या करना पढ़े हो इसके लिए उसके रहे हम जूर्म नौर्मल विसे करना पढ़े गा कि सोड़ा सक कम करी देख से कम हो रहा है ठीक है इतना हमने रखा है अब उसके बाद फिर से हमको ठोटल रेस्पोंस और जो रेस्ट तुरन कम होना चाहिए बोग चिक करते हैं अब पहले से बहुत जाद इंप्रूब्मेंट हुआ है देख तके रेस्ट तुरन कम हो रहा है और रिस्पोंसी बढ़ी है ठीक है मुझे लग रहे हैं और थोड़ा से इसको पेट्रोल देना पड़ेगा कि अभी थोड़ा से इसमें जर्थ है और इसमें क्या हो रहा है बैक टू नॉनमल होने में बहुत ज्यादा टाइम ले रहा है तो इसको पेट्रोल को थोड़ा सा और खोलना पड़ेगा कि अबने और थोड़ा था खोला है अब चेक करते हैं इसका रेस्पंस क्या है अब देख सकते इसमें बहुत दोड़ी इंप्रूब्मेंट हुआ है देख सकते इसमें रेस्टोरंग् solop row tim ताइम मुझे लग रहा है और थोड़ा सा कंप करना पड़ेगा अब इसमें अब अब कि इसमें एक बाद ऐसे संनले जिए रिदीन रिजी सुन लेजी से खुम के मुझे लग रहा है इसमें और थोड़ा सा खोलना पड़ेगा हई है लग रहा है मुझे थोड़ा सा जर्क फीलिंग हो रहा है इंजिन में हाँ इसमें और थोड़ा सा जर्क फिलिंग हो रहा है मुझे अब क्या करना है इसको थोड़ा सा टाइट करना हल्का सा टाइट करना है है हमने हलका सा टाइट किया है कि कभी इसमें जार्ः हो रहा था है कि अब भी बिल्कुत प्रोपारे देख सकते हैं इस घरने के बाद समय होई तुर्म तूरण हो है अभी और चीज़े में बताऊंगा तो पहले स्टार्ट करते हैं तो देख सेखते एक सेल्फिम स्टार्ट हो रहा है और फिर भी अगर आपके वाइक में टीव नहीं हो रहा है उसकी इससे भी आसान तरका में आपको बता रहा हूं आपके कुछ भी कारबटर के छेड़ने के जरूरत नहीं है वैसे ही पैनल खुला हुआ है अब आपको क्या करना है अब आर्पेम स्क्रू को मतलब मिक्सर स्क्र करना है जहां पर भी प्रोसीडियर हो जहां पर भी आपको सेटिंग कुछ भी फर्क नहीं बढ़ता है अब आपको क्या करना बढ़ेगा यह जो स्क्रू है निक्सर स्क्रू है ठीक है इसको आपको बाहर की तरफ खोलना बढ़ेगा बाहर की तरफ खोलना बाहर की तरफ खो खुले हुआ हो देख मैं अब को दिखा रहा हूं यह दिखा रहा हूं इसके अब हम और र्प्म में आपका रैस है बॉस्ट इसे हैं जो दो आफ देख सकते इसका कितना rpm कम हो गया है ठीक है इस situation में आपको क्या करने मेंड़ा आपको कुछ भी छेड़ नहीं देख सकते बिल्कुल rpm लिए डाउन हो गया है ठीक है अब इसको फ्यूल नहीं मिल रहे जमें ज्याधा मिल रहे हैं आपको करना बढ़ागा दर्ट्ट को बंद हो गया मैंने इसको खोला यह अब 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 को फिर से बाइक को श्तार्ट करना पढ़ेगा तो अब आपको स्थाटे करना है है जब और आपको टाइट करना है देख सकते रिस बढ़ रहा है आपको अभी टाइट करना है अभी थोड़ा सा रूखना पड़ेगा आपको और फिर से अब टाइट करी हलका सा आपको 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 देख सकते हैं कि रिदिम में आ चुगा है कि अब आपको आपको दिखा दिया है अब मैं आपको छोड़ा रिस्पंस अगर आप दिखाऊ हूं तो बाइक बंद हो गया फिर से स्टार्ट करता है तो अभी इसको मैंने चालो करते हैं अब इसको थोड़ा रिस्पंस टूरंद इंक्रीज होगा मतलब तुरंद इंक्रीज होगा तुरंद डाउन की होगा तो देख सकते हैं भी तुरंद डाउन होगा तुरंद डाउन हो रहा है बिल्कूल प्रॉपर है और इसमें अब्सक्रीज बहुत बढ़िया है तो यह पका दूसरा राइप का ट्यूनिंग हो गया अब दूसरा राइपका ट्यूनिंग जादा फेकर्बर करता हूं कि रबला को इसमें उस्में सब्सक्रीज होता है और आप पे जो आइन जादा रपम स्क्रीज होता है तो इसको भी ज्यादा चेंड़ने की आमने शेड़ा ही नहीं है तो देखंग तायंब करता हूं और द रेट सेकते हैं और अगर आप ज्यादा चाहते हैं कि थोड़ा से फ्यूल बचाना रेक्पाइब करेंगा आप अंदर की अंदर की साइब स्क्रूपों अलका सा बिल्कुल आहाफ तर्ण ज्यादा टार्ण कर दीजिए यह से मैं आपको दिजा रहा हूं अधिक हालका हमें टांड कर दिये जब फिट्रूल डादा नहीं खाएगा और बाइक के पार्पोमेंस की बहते हो देगा लास्ट ट्राइ कर लाता है लेक्सक्ते है प्लट टोब तेट गाल या ठीक हैक वीडियो सू बागे सब बढ़ी है और इस ताम जाम को मझे लगाना पड़ सकता है लगांगों जरूर और एसे होले में पर किसी भाई कर सकते हैं और झो भी इस तरह का करव्डर आता है मम् आपको दिखार हो जो भी इसá का अनुट करता है थूर को इस टाइप में और बालाओन को पता होगा जब तक ज्यादा खोलेंगे उसका आपका यह ज्यादा जाएगा उसको पेट्रोल जाएक पेट्रोल को अब ज्यादा खोल रहे हैं तो सबसक्राइब मैंने करके दिखा दे दोपर आने आपको करता हूँ दास रोला बिल्कुल एकुल ऑख ऑट जो ईक्सपरेंस दो नहीं उसमें तो फस्ट वाला जो आपयों मैं कैसे अचेश्च करते कैसे मिश्चेश करते उसका देख सकते हैं चले फीडिएए पेरं करते हैं और कुछ भी कॉ ग्रोव कर बाद तभी मैं बहुत सारे चीज़ा मोडिवेशन लेटेड टेक्निशन लेटेड मैं सभी कर रिव्यू करूंगा और बात में इसको बाइक कर रिव्यू मैं सोच रहा हूं ठीक है चैनल ग्रोव होना दीजिए और अब तक लिए इतना ही इसलिए खतम करते इस वी